Hello friends, welcome to TriednTested. अक्सर जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं हमारे इश्यूज़ को लेकर, फिर चाहे वो एक्ने हो, पिंपल्स हो या रिप्रोडक्टिव रिलेटेड इश्यूज़ हो, इनफर्टिलिटी हो या मेंस्ट्रुअल साइकिल रिलेटेड हो, तो हमको जवाब में ये सुनने को मिलता है कि हमारे hormonal imbalance की वजह से ये सब हो रहा है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये hormonal imbalance आखिर क्या है, क्यों है, कैसे होता है, कैसे हम इसको घर पर पता लगा सकते हैं और कौन से ऐसे फूड्स और हैबिट्स हैं जिनको अगर हम घर पर अडॉप्ट करें तो हम घर पर ही हमारे इस imbalance को बैलेंस में बदल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी बॉडी में होता है एंडोक्राइन सिस्टम। इस सिस्टम में होते हैं तरह-तरह के ग्लैंड्स जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं hormones को प्रोड्यूस करने में, स्टोर करने में और रिलीज़ करने में ब्लड में। और ब्लड में जब ये hormones रिलीज़ होते हैं तब ये डिफरेंट एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते हैं, डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं। जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि ये थायराइड ग्लैंड जो है ये प्रोड्यूस करता है hormone जो थायरॉक्सिन नाम का है, जो इफेक्ट करता है लिवर को, और जो फंक्शन रिस्पॉन्सिबल है वो है मेटाबॉलिक रेट। तो ये सारा सिस्टम है जो ये ग्लैंड्स, hormones और फंक्शंस को रेगुलेट करता है। और वैसे ये बॉडी अपने आप से कोशिश करती है कि किसी तरह इन प्रॉब्लम से फाइट करे, इन, इन imbalance के साथ फाइट करके, लड़ के अपने बैलेंस को फिर से अचीव करे। लेकिन अगर बहुत टाइम से आप किसी आदतों से या अनहेल्दी लाइफस्टाइल या कोई अनहेल्दी ईटिंग या स्ट्रेस, इन चीज़ों से गुजर रहे हैं, तब बॉडी से भी ये imbalance नहीं हो पाता है और इसीलिए फिर हमको देखने को मिलते हैं तरह-तरह के symptoms, जिसको कहते हैं hormonal imbalance. इनको डेवलप होने में काफ़ी टाइम लगा है और इसी तरह इसको हील होने में भी काफ़ी टाइम लगता है। इनफैक्ट एक हेल्दी लाइफस्टाइल का कमिटमेंट ये मांगता है। अगर आपको बैलेंस तब होता है जब ये hormones या तो बहुत ही अधिक मात्रा में रिलीज़ हो रहे हैं या फिर बहुत कम मात्रा में, या ओवर प्रोड्यूस हो रहे हैं या अंडर प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो इनका जो संतुलन है वह बिगड़ रहा है और इसीलिए असंतुलित ये imbalance में बदल जाता है। फिर हमें जो symptoms देखने को मिलते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा वेट गेन होना या वेट लॉस होना या बहुत ज़्यादा बालों का झड़ना या हमको कांस्टेंट वीकनेस फील होना या डिप्रेशन होना या फिर किसी तरह का इनडाइजेशन होना या इंसोम्निया यानी कि नींद में प्रॉब्लम आना, लॉस ऑफ लिबिडो। इनके अलावा भी symptoms की लिस्ट काफ़ी लंबी है, जैसे कि PCOD, Pcos बड़ा कॉमन है, हेडेक्स होना, माइग्रेन, इरिटेबिलिटी होना। सारे symptoms जब हम देखते हैं तो ये सारे हिंट्स हैं कि हमारे कौन से ग्लैंड्स या कौन से hormones में हमारी प्रॉब्लम चल रही है। अकॉर्डिंगली डॉक्टर हमको कोई टेस्ट को प्रिस्क्राइब करते हैं और उसके पिल्स या मेडिसिन्स को देते हैं। एंड डॉक्टर के ये जो पिल्स मेडिसिन्स हैं ये भी हमारे टेम्परेरी symptoms को सॉल्व करती है, ना कि हमारे प्रॉब्लम और इश्यूज़ को परमानेंट या जड़ से सॉल्व नहीं करती है।
अब मैं पर्टिकुलरली बात करूंगी उन hormones के बारे में जो फीमेल ऑर्गन्स, रिप्रोडक्टिव या सेक्स hormones रिलेटेड हैं, जो हम घर पर ही natural foods और हैबिट्स को बदल कर हम इस imbalance को बैलेंस में बदल सकते हैं। तो पर्टिकुलरली जो hormones हैं वो है Estrogen. Estrogen का या तो अधिक मात्रा में यानी कि डोमिनेंस होना या फिर कम मात्रा में प्रोड्यूस होना जो कि है लो Estrogen. इन्हीं के चलते हमको तरह-तरह के symptoms देखने को मिलते हैं, जैसे कि इनफर्टिलिटी या फिर बहुत ज़्यादा वेट गेन होना। उन्हीं को हायर डायबिटीज़ का भी चांस होता है, एक्ने और पिंपल्स होता है और हेयर ग्रोथ होती है उन जगहों पर जहां पर लेडीज़ को एक्सपेक्टेड नहीं होता है। अब बात करते हैं best foods जिससे कि हम इन hormones को बैलेंस करने की कोशिश घर पर कर सकते हैं। और इस लिस्ट में सबसे पहले है कंज्यूम हेल्दी फैट्स, यानी कि हमको हेल्दी फैट्स कंज्यूम करना है। अक्सर आजकल की डाइट में हम फैट्स को इग्नोर कर रहे हैं और दूसरी चीज़ों को हम बढ़ा रहे हैं। हेल्दी फैट्स में देखा जाए तो सबसे अच्छा सोर्स है कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल। ये एक बहुत ही अच्छा अमेजिंग हेल्दी फैट है हार्मोनल हेल्थ के लिए। ये hormone प्रोडक्शन के लिए इम्पॉर्टेंट बिल्डिंग ब्लॉक्स का काम करते हैं। यह इन्फ्लेमेशन यानी सूजन इनको रिड्यूस करने में हेल्प करता है। इसमें बहुत से एंटी माइक्रोबियल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होते हैं। इसके अलावा हम ले सकते हैं यूज़ घी का, जो देसी गाय के घी का, जो बहुत ही एक अच्छा सोर्स है fat soluble vitamins A, D, E और के टू के लिए। ये सारे ही न्यूट्रिएंट्स hormone प्रोडक्शन के लिए बिल्डिंग ब्लॉक्स का काम करते हैं। अब अगला पॉइंट है कि नट्स और सीड्स को हमारी डाइट में इंक्लूड करें, फिर चाहे वो बादाम हो, अखरोट हो, काजू, पिस्ता, फिर सीड्स में आप पंपकिन, सनफ्लावर, चिया सीड्स वगैरह वगैरह। तो ये सारे जो hormones प्रोड्यूस होते हैं उसके लिए ज़रूरत पड़ती है फैटी एसिड्स और कोलेस्ट्रॉल की। और अगर इन इंग्रेडिएंट्स को हम हमारी डाइट से मिस करते हैं तो हार्मोनल प्रॉब्लम्स का आना स्वाभाविक है, क्योंकि hormone प्रोडक्शन को जिन न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है वह न्यूट्रिएंट्स हम बॉडी को, एंडोक्राइन सिस्टम को नहीं दे रहे हैं। अगला पॉइंट है हमारी डाइट में इंक्लूड करना प्रोबायोटिक्स। प्रोबायोटिक्स जो अधिक मात्रा में मिलते हैं वो होते हैं दही, कर्ड, योगर्ट या फिर कोई तरह के फर्मेंटेड फूड, फिर चाहे वो इडली, डोसा या किसी तरह के अचार, कोई गले हुए नींबू, किमची, सॉरिक्रॉथ, ये सारे ही चीज़ें में प्रोबायोटिक्स अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। और ये सारे प्रोबायोटिक्स हमको हेल्प करते हैं हमारी बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए और हमारी immunity को इंक्रीज़ करने में, हमारा लिवर क्लेंजिंग करने के लिए और हमारा गट क्लेंजिंग करने के लिए, जिससे कि हमारा डाइजेशन भी अच्छा रहता है।
अब अगला चीज़ जो हमको डाइट में इंक्लूड करना है वह है बीन्स और लेंटल्स, यानी कि दाल और तरह-तरह के बीन्स, फिर चाहे वह राजमा हो, चाहे काबुली चने हो या तरह-तरह की दाल। ये सारे बीन्स और लेंटल्स में होते हैं plant based phyto estrogens. Phyto estrogens या डाइटरी एस्ट्रोजेंस ये Naturally अकरिंग कंपाउंड्स हैं जो प्लांट्स में मिलते हैं और यह एक तरह से Estrogen का भी मिमिक करते हैं हमारी बॉडी में और उस तरह के इफ़ेक्ट्स हमारी बॉडी को देते हैं। इनके अलावा ये बहुत अच्छा सोर्स है प्रोटीन, फाइबर और काफ़ी एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स के लिए भी। अब हम डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं कॉम्प्लेक्स कार्ब्स को जो पाए जाते हैं होल व्हीट में या फिर ओट्स में, ब्राउन राइस में। कीनुआ बहुत अच्छा सोर्स है। ये सारे कॉम्प्लेक्स कार्ब्स जो हैं इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो जीआई है वो लो होता है और इसीलिए आपके जो ब्लड के शुगर लेवल्स हैं उनको स्टेडी रखने में ये हेल्प करता है। आपका इंसुलिन और जो एंड्रोजन लेवल्स है वह भी चेक में रहते हैं। अब hormone balance के लिए पोमोग्रेनेट यानी कि अनार भी एक बहुत अच्छा सोर्स है। ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है और जिनको प्रॉब्लम है एक्सेस Estrogen प्रोडक्शन का, उसमें ये पोमोग्रेनेट काफ़ी हेल्पफुल होता है। ये इसमें एक नेचुरल कंपाउंड होता है जो विमेन के अंदर जो एंजाइम्स है उनको हेल्प करता है कन्वर्ट करने में एस्ट्रोन को एस्ट्राडियोल में, जो कि एक बहुत पावरफुल Estrogen है, जो स्टडीज़ बताते हैं कि कैंसर प्रिवेंशन के लिए भी ये हेल्पफुल होता है। अब हम डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं क्रूसीफरस वेजिटेबल्स को, यानी कि फूल गोभी, पत्ता गोभी, जो बंद गोभी है, ब्रोकोली या फिर ब्रसल स्प्राउट्स। ये सारी चीज़ें Estrogen को बैलेंस करने में हेल्प करती है और क्योंकि ये कैल्शियम में रिच होती है तो ये प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के लिए भी हेल्पफुल होती है। इन सब्जियों में पाए जाते हैं फाइटो एस्ट्रोजेनिक कंपाउंड्स जो प्रमोट करते हैं Estrogen Metabolism में और साथ ही जो बैड एस्ट्रोजन्स हैं उनको बॉडी से निकालने में भी ये हेल्प करते हैं। फीमेल्स के लिए hormones को बैलेंस करने के लिए सोया एक तरह से बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, क्योंकि इसमें एक स्पेशल टाइप ऑफ लेसिथिन होता है जिसमें ऑक्साइंस होते हैं जो सारे ग्लैंडुलर सिस्टम को नरिश और रिप्लेनिश करने में हेल्प करता है। ये सोया बीन्स, एडामेमे, टोफू, ये सारी चीज़ें जो है स्पेशली ज़्यादा हेल्पफुल इफेक्ट होती है ड्यूरिंग मीनोपॉज। सोया के जो फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स हैं, जो मीसो और टेम्पे हैं, ये भी बहुत अच्छा सोर्स है फॉर प्रोबायोटिक्स। अलसी के बिना ये लिस्ट डेफिनेटली अधूरी है, नहीं पूरी हो सकती। अलसी एक एक्सेलेंट सोर्स है ऑफ फाइटो Estrogen. इसमें एक स्पेशल टाइप का फाइटो Estrogen है लिग्नेंस। इसमें दोनों प्रॉपर्टीज़ होती है, एस्ट्रोजेनिक और एंटो एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट जो देती है, चाहे फिर वो hormone प्रोडक्शन हायर हो या लोअर हो, ये दोनों के लिए ये फ्लैक्सीड्स जो है ये बहुत ही हेल्पफुल रिसोर्स हैं।
ये हेल्प करती है दूसरे एडिशनल हार्मोनल इश्यूज़ को प्रिवेंट करने में, जैसे कि ब्रेस्ट कैंसर, मीनोपॉजल symptoms या ऑस्टियोपोरोसिस। इनके अलावा अलसी रिच है एंटी इन्फ्लेमेटरी ओमेगा थ्री फैट्स में भी। अब जिक्र करेंगे कुछ किचन में अवेलेबल हर्ब्स और स्पाइसेस की, जिसमें है सिनेमन यानी कि दालचीनी, हल्दी, जीरा, सौंफ, मोरिंगा, अदरक और लहसुन। ये सारे जो हर्ब्स हैं वह अडेप्टोजेंस hormones को हेल्प करते हैं प्रोड्यूस करने में, जो कि आपकी बॉडी को स्ट्रेस हैंडल करने में और एड्रिनल ग्लैंड्स को सपोर्ट करने में काफ़ी हेल्प करते हैं। इनके अलावा तुलसी और अश्वगंधा भी बहुत अच्छे दो हर्ब्स हैं जो हार्मोनल ग्रोथ को बॉडी में हेल्प करते हैं। अब फूड के अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिनका ध्यान आपको रखना है अगर आप घर पर ही अपने hormones को बैलेंस करना चाहते हैं। आपको रेगुलर एक्सरसाइज, फिजिकली एक्टिविटी जो है आपकी, आपको मेंटेन करना है। ये आपके हार्मोनल हेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके इंसुलिन लेवल्स को ये ट्रैक पे रखते हैं। इनके अलावा स्ट्रेस मैनेजमेंट, स्ट्रेस को आपको दूर रखना है। जिन चीज़ों में आपको इंटरेस्ट होता है, आपको अच्छा लगता है, वो चीज़ों को बढ़ाइए और जो आपको नेगेटिविटी देते हो उन चीज़ों को आप दूर करें। अच्छी नींद लेना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि नींद के टाइम पर हमारी बॉडी एक तरह से रेजुविनेट करती है, रिकवर करती है दिन भर के जो एक्टिविटीज़ हुए हैं उनसे। लाइफस्टाइल हैबिट्स में अगर अल्कोहल, टोबैको, कैफ़ीन यानी कि कॉफ़ी, इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। अवॉइड कीजिए बहुत ज़्यादा शुगरी फूड्स या उनके ड्रिंक्स को लेने के लिए, क्योंकि इससे इंसुलिन लेवल्स बढ़ते हैं जो मोटापे या ओबीज़, ओवरवेट होने के भी लिए भी रिस्पॉन्सिबल हैं। इनके अलावा अवॉइड कीजिए पैकेज्ड या प्रोसेस्ड फूड्स का जो आपके hormones को imbalance करते हैं। और लास्टली आप अवॉइड कीजिए ओवर ईटिंग या अंडर ईटिंग करना। तो बस फ्रेंड्स, ये हैं वो टिप्स और फूड्स जिनको अगर आप प्रॉपर तरीके से फॉलो करें तो हंड्रेड परसेंट आप घर पर ही अपने hormonal imbalance को आप बैलेंस में बदल सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट कर कर बताइए और ऐसे हेल्थ रिलेटेड videos के लिए चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.